नमस्कार दोस्तों स्वाधत है आपका मेरी चैनल लोकें रजी की रहने उसके साथ साथ खुस रहना बहुत ज़िए जो लोग खुस रहते हैं उनके जीवन दे समस्यां आने से पहले अपना रास्ता बदर लेती हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं सुक्र ग्रहत को मजबूत करने के विए एक सचोब उपाय बताने जा रहा है दोस्तों मैं पहले ये बता दूँ कि सुक्र ग्रहत जिसका फी मजबूत होगा उसके पास कभी पैसे की कमी नहीं हो सेगा कि दूसरा उसको बड़ी बड़ी अपउर्चुनिंती हमेसा मिलती रहती है और अपउर्चुनिती ही नहीं मिलती है वह उन अपउर्चुनितीयों को देक लगर पाता है और वहाँ शफलता हासिल करता है और आगे बढ़ता है तो सुक्र ग्रह एक बहुती ही अच्छा ग्रह माना जाता है सुक्र ग्रह मजबूत होने से आपके सारी रिख सुन्दत ही बढ़ जाते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको ये सब बताने वाला हूँ उपसे पहले मेरा आप से रिवेदन है अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो चैनल को सब्सक्राइब अबस्च कर ले बेल आइकन दमाए तो जो अच्छी लग्पी है तो लाइक और दोस्तों में से अबस्च कर ले किसी और का कहीं भला होगा तो आपका खला अपने आप हो जाएगा या उसका पुनिपन आपको भी राखते होगा चलिए दोस्तों आपको करना क्या है ये क्रिया को सुक्रवार के पूरे दिन में सुबे से सांत किसी भी समय करें दुपेर का टाइम आप हटा के दुपेर के बारा बजे से चार बजे के बीच का टाइम पसंदना करें सुबे साथ बजे से बारा बजे तक और चार बजे से राथ को आठ बजे तक इसक्रिया को कर सकाए इस क्रिया को माइना है और गुरुस दोनों ही कर सकते हैं, शुक्र का मदबूत होना मतलब आपकी लाइफ का एक बहुत ही शफलता का प्रतीक है, आपके चेरे की सुन्दर्टा, आपके सरीर की सुन्दर्टा ये भी बढ़ जाएगी, आपके पास पैसे कहीं से भी हमेशा आत रहेंगे और आपकी जो आभा है या जो आपका व्यत्तित्तो है तो इतना प्रफावसाली होगा कि लोग आपको देखते ही आपके प्रफाव के अंदर आजाएगे, चलिए दोस्तों आपको करना क्या रहेंगे, शुक्र, ग्रहका, छेका, अंखेज, तो या तो आप जरकन की अंगुखी धारण करें, अगर आपके शुक्र ग्रह कमजोर है तो जरकन की अंगुखी आप धारण करें, उससे भी आपके शुक्र पावरफुल होगा, दूसरा आपको साथ तुक्डे, मिस्री के लेले में हैं, मिस्री आती है, आप किसी भी पूजापाथ की दुकान प बोलेंगे, तो आपको मिस्री मिल जाएगे, उस सक्कर के बड़े-बड़े तुक्डे होगे, और सुक्र ग्रह को बहुत पसंद है, तो आपको मिस्री ले आएं, और उसमें से छोटे-छोटे सब छे तुक्डे करके, छे तुक्डे करके, आपको अपने सामने कटोरी में र और आपको छे बार बोलना है, ओम सुक्राय नमहम, ओम सुक्राय नमहम, छे बार बोलना है, और वो मिस्री के कुक्ड़े, आपको वहां से उठा लेना, कुछ नहीं करना है, आप उनको कहीं विवस्थित जगे रखने हैं, दोस्तों गूड सुबए नहाद होके तैयार होने के बाद, आप उसमें से एक तुकड़ा उठा के और उसको चबा के खाले ना है, छे तुकड़े आपको किसी तो में देना है, ये सारे के सारे तुकड़े, सुबए नहाद होके शुच्छ हो, और जब भी आप अपने के लिए निकले हैं आप उस टुकड़े को चबा के खाले हैं या महिला है जो बन मेरे दिये सुबह में हादों के स्वच्च होने के राद सब्सक्राइब मिश्री का टुकड़ा खाले हैं यह आप छे दिन तक कंटी हुच खाएं बस आपको कुछ नहीं करना हैं आपके जीवन हर खुशी होगी कि दिमान होगी और तैसे आपके पास विरंतर आते भी रहेंगे और टिकेंगे भी तो करते रहें इसको करने या समझने नगर आपको कहीं पर या सुभित आओ तो कमेंट पहुच में लेकर पूछ है वस्त नमस्कार